सीदे तस्वीर हम आपको दिखा रहा है एज़ाशंकर स्यो समिट जो कि इस वक्त पाकस्तान होट कर रहा है स्लामाबाद में दरसल वहाँ विदेश मंत्री एज़ाशंकर पहुचे हैं हाला कि यह बहुत छोटा उनका दौरा रहने वाला है 24 घंटे से भी कम वो समय वहाँ बिताने वाले हैं और 9 सालों में अगर हम देखें तो कोई विदेश मंत्री वहाँ पर पहुचा है से पहले सुष्मा सुराज वहाँ पर पहुची थी अफगानिस्तान के मुद्दे को लेकर बातचीत होने संदेश करें लेकिन भारत की तरफ से एक संदेश और एक मैसेज कर दिया गया है कि किसी भी इस्तिती में आतंग वाज पर जब तक नियंत्रण नहीं किया जाएगा तब तक बातचीत के दर्वाजे ऐसे ही बंद रहेंगे बैठक के बाद दस्तावेजों पर हस्ताक्षर होने हैं स्लामाबाद को पूरी तरीके से सुरक्षा वहाँ पर बढ़ा दी गई थी क्योंकि वहाँ प्रमुख जो है वो पहुच रहे थे स्यू समिट में विदेश मंत्री एजजरेशन कर पहुचे वो तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहें से पहले वो तस्वीरे भी हमने आपको दिखाए थी जब वो सुबह मॉनिंग वॉक के लिए भी निकले थे जिन्ना कंवेंशन सेंटर में राष्टा धेक्ष्टों की ये बैठक होने वाली है हाला कि शर्वात में ही पाकिस्तान की प्रधान मंतर शर्वाज शरीफ का स्वागत भाशन है इसे पहले उन्हें डिनर भी दिया गीता भी हमाई साथ हमाई स्वयोगी इस वक्त जुड़ चुकी है गीता जरा आज का पूरा प्रोग्राम बता दीजे जी बिलकुल अभी अगर आप देखें डॉक्र जैशंकर जिन्ना कन्वेंशन सेंटर पहुंच चुके है और शर्वाज शरीफ जो यहां पाकिस्तान की प्रधान मंतरी उन्होंने रिसीव किया जी है तो फिल्हाल लागीता उप आपकी आव आवाज सेंटर्थ अनी पहुच पारी ए लेकिन यह तस्वीर है जरूर जो वहां से आई है नौ साल के बाद किसी विदेश मंत्री का पाकिस्तान में दौरा है आपको बता दें लगातार जो आतंगवादी गत्विदिया पाकिस्तान की तरफ से परोसी जाती है भारत में और उसी को लेकर भारत ने अपना जो रुख ह आज जब विदेश मंत्री वहाँ पर है से पहले जब वो जाने वाले थे आला कि कुछ खबर यह भी थी कि विडियो कॉन्फरेंसिंग के जर्य विदेश मंत्री वहाँ शामिल हो सकते हैं नियाता तृधान मंत्री को गया था लेकिन विदेशbows साफ को यह पहले था कि विद पाकिस्तान के साथ नहीं होनी है यानि भारत ने अपना संदेश बिलकुल कड़ा रखा है कि आतंगवाद जब तक खत्म नहीं करेगा पाकिस्तान भारत के तरफ से कोई बातचीत नहीं होगी पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान को कई मोचों पर इसका खमियाजा भी भुगत पड़ा है इससे पहले राजना सिंग को भी आपने सुना क्योंकि पाकिस्तान जिस तरह आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहा है कई लोगों के सामने हाथ फिला कर फंड की मांग करता नजर आता है राजना सिंग ने भी कहा था कि अगर भारत के साथ संबंद अच्छे होते तो हम ही फंड करते लेकिन उसंबंद पाकिस्तान ने अच्छे बनाए नहीं आतमवात परोसने के वज़े से आज खुद वो गड़े में घुसता जा रहा है